बच्चों ये इस बुक का क्लास 3 इंगलिस का चेप्टर 18 है और ये लास्ट चेप्टर है और इसमें एक फ्रेंड अपने दूसरे फ्रेंड को एक लेटर लिखता है जब आप लोगो को कभी लेटर लिखने के लिए दिया जाता है जब ग्रामर की पढ़ाई होती है तब आप ये चेप्टर ही लेटर चेप्टर दिया हुआ है एक लेटर लिखा हुआ है तो आप देख सकते हैं किसमें किस परकार का लेटर लिखा हुआ है और इसमें इस चेप्टर में क्या कहा गया है तो आए हम लोग पढ़के जानते हैं यहां पे दिया गया है कदम कुवा पटना तो यह बच्चा जो है वो कदम कुवा में रहता है और यह 2016 का है 23 नॉवंबर डियर सूरज जो बच्चा इस लेटर को लिख रहा है तो वो अपने दोस्त का नाम लिखा है यहां पे सूरज जो लेटर लिख रहा है उसका नाम नहीं पे है I am well here with my parents मैं अपने ममी पापा के साथ यहां पे खुस हूँ बहुत अच्छा हूँ I hope to be the same और मुझे उमीद है कि तुम भी वहां पे बहुत खुस होगे In this letter I am telling you about my best friend इस letter में मैं तुमें अपने सबसे अच्छे मित्र के बारे में बताने जा रहा हूँ I feel that you should know about my best friend मुझे लगता है कि तुमें मेरे सबसे अच्छे मित्र के बारे में जानना चाहिए I have several friends at school मेरा school में कई सारे मित्र है most of them are my classmates जिसमें से ज्यादातर मेरे classmates है सापाटी है साथ में पढ़ने वाले बच्चे है But best among them is Rohit who is my classmate लेकिन उसमें से सबसे अच्छा Rohit है और वो भी मेरा classmate है Rohit is of my age Rohit मेरा हम उम्र है मेरे ही उम्र का है But he is taller than I in size लेकिन size में वो मुझसे बड़ा है Lamba है He has a very cheerful nature वो बहुत ही हस्मुख सभाव का बच्चा है His face is very smiling और उसका चेहरा बहुत ही हस्मुख है I have been with him for about one year but I have never seen him angry and sad मैं लगभग एक साल से उसके साथ हूँ लेकिन कभी भी मैंने उसे गुस्सा करते वे या उदास होते वे नहीं देखा Even if anybody uses ugly words for him कभी अगर कोई बेक्ती उसे कोई अपसब्द बोल देता है गलत सब्द बोल देता है रोहित never losses his temper तो वा बेकाबू गुस्से में बेकाबू नहीं हो जाता He remains quiet वा सांत रहता At school, he sits on the same bench with me School में वो मेरे ही bench में मेरे साथ बेढ़ता है We are together for the greater part of the day हम लोग दीन का लंबा समय एक साथ बिताते हैं दीन का एक बड़ा हिस्सा हम लोग एक साथ बिताते हैं We learn together and we play together हम लोग साथ में पढ़ते हैं और साथ में खेलते हैं He is very helpful, वा बहुत ही मददगार है, सहायक है Whenever I feel any difficulty, जब मुझे कोई problem मसूस होता है He helps me, वा मेरी मदद करता है Once I have gone at his residence एक बार मैं उसका घर गया था I have met his parents मैं उसके माता-पिता से मिला They are very gentle and simple वे बहुत ही नेक और साथारन है आगे लेखते हैं Rohit is very good at his lesson Rohit अपनी पढ़ाई में बहुत अच्छा है He never neglect his study वा कभी भी अपनी पढ़ाई में लपरवाही नहीं करता है He never gives the teachers a chance to make any complaint वा अपने सिच्छक को कभी भी सिकायत का मोका नहीं देता है He is very well behaved उसका ब्यवहार बहुत ही अच्छा है Mathematics is his weak subject Mathematics, Math उसका कमजोर subject है But he labor hard लेकिन वा बहुत महनत करता है He is doing best to make up his weakness वा अपनी कमजोरी को दूर करने के लिए बहुत महनत करता है My friend Rohit is very active and smart मेरा दोस्त Rohit बहुत सक्रिये और चालाक है He is good at both studies and games वा पढ़ाई और खेल दोनों ही चीजों में बहुत अच्छा है Rohit never tells a lie Rohit कभी भी जूट नहीं बोलता He is a honest boy वा एक इमंदार लड़का है I am very proud of his honesty मैं उसके इमंदारी पे बहुत गर्व करता हूं He helps his parents in the house वा घर में अपने ममी पापा का मदद करता है He loves hard work and honesty labor वा इमंदारी पुरुवक कथिन परिश्रम करना पसंद करता है All his qualities have attacked me ये सभी गुन मुझे अकर्शित करता है I cannot find a more ideal friend than Rohit मुझे Rohit से अधिक आदर्स दोस्त नहीं मिल सकता Your sincere friend Chandan तुमारा इमंदार मित्र Chandan जो इस लेटर को लिखता है उसका नाम यहाँ पे राता है लास्ट में राता है तो Chandan ने इस लेटर को लिखा है यहाँ पे इस chapter में कुछ new word दिये हैं जो hard word है आप इसको पढ़कर याद कर लेंगे और देखते हैं इसमें क्या questions दिया हुआ है यह इस chapter का questions है answer the following questions और यहाँ पे two number में write the right option इसका मतलब है कि यह चुनने के लिए कहा गया है इसमें से एक सही है और इसके आगे देखते हैं क्या दिया हुआ है question number three write a letter to your friend about your school अपने दोस्त को एक पत्र लिखना है जिसने विद्याले के बारे में बतलाना है इसमें और कुछ क्या दिया हुआ है question number four में choose out qualifying word from this sentence इसमें जो गुन बतलाने वाला word है इसको बाहर निकालना है जैसे कि रोहित is my best friend बेस्ट को बाहर लिकाल लिया गया है उसी तरह से most of them are my classmates तो इसमें जो उस तरह का वड़ है तो इसको भी बाहर लिकालना है और आगे इसमें क्या दिया है इसमें five number में five friends और five classmates पांच दोस्त दिया पांच classmate का नाम लिखने के लिए कहा गया है तई मैं आप लोगो को इसका अंसर बना के दिखाता है यह है चप्टर 17 का question answer answer the following questions when and where from this letter is written this letter is written on 23rd November 2016 from Patna by whom this letter is written this letter is written by Chandan who is the best friend of Chandan Rohit is the best friend of Chandan who is taller Chandan or Rohit Rohit is taller than Chandan write any three qualities of Rohit Rohit's nature is very cheerful he never becomes angry and sad he is very helpful how are the parents of Rohit his parents are very gentle and simple which subject of Rohit is weak mathematics is his weak subject question number two में write option चुनने के लिए गया है और इसका direct यहाँ पे अंसर दिया गया है आप इसको देखकर अपने बुक में टिक लगा सकते है और question number four में choose out qualifying words यहाँ पे एक word qualifying words चुनने के लिए दिया गया है और इसमें जो है answer बना के दिखाया गया है उसी हिसाब से यहाँ पे इसका direct answer दिया गया है तो आप इसको देखकर उसमें भर सकते हैं यहाँ पे यह chapter पुरी तरह समाप्त हो जाता है और इस chapter के साथ ही यहाँ पुरा book भी समाप्त हो जाता है तो आप लोगों को हमारे वीडियो से मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो के लाइक जुरूर कीजिए और हमारे चैनल को subscribe कीजिए अपने दोस्तों के साथ share कीजिए और आप लोगों को दूसरे subject का वीडियो मिलता रहेगा तो हम लोग दूसरे subject के वीडियो के लिए हम लोग दूसरे वीडियो में चलेंगे आई हम लोग next वीडियो में चलते हैं